हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है ये है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संक्ल प्रशक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की ये भव्यमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इन्फास्ट्रक्चर एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चोधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे बवस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्त होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाए की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक ग्रह उद्योक हमारे लगू मंजोले उद्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजी विका का सादन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्ब का मजबूत आधार है यह आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वाज़ियों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है यह आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं जो इमानदारी से टैक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है यह आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम कुरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोड देशवाशों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा